चाहे आप अध्यापन में हैं या किसी भी कार्य में हैं, हमने पता नहीं क्यों बड़े अलग-अलग अर्थ निकाल लिए। ऐसे अर्थ जो हमें निठल्ला बनाते हैं, ऐसे अर्थ जो हमें सामान्य जीवन से अलग करके कुछ और जीवन जीने के लिए प्रेरित करते हैं, गलत। इसी जीवन में, इसी परिवेश में, इसी परिकर में सुधार करके ही उपासना, साधना, आराधना घट सकती है। इसके लिए नई दुनिया रचने की जरूरत नहीं है, ना नई दुनिया रचने की जरूरत है, ना नया आदमी। भीतर कुछ घड़ने की आवश्यकता है, भीतर समझने की आवश्यकता है। ये सेवा है। अगर उपासना, साधना, आराधना, हालांकि इसके ऊपर एक और वर्कशॉप करने का भी मन है, 20 दिसंबर को मन है कि एक लगभग 4 घंटे की कार्यशाला यहीं की जाए। अभी मन है, अभी सुनिश्चित नहीं है, मन है। जो लोग भाग लेना चाहेंगे 8 से लेके 12 बजे तक यहाँ कार्यशाला करेंगे। ब्रेकफास्ट भी यहीं दिलवाएंगे, ब्रेकफास्ट के पैसे सब लोग अपने जमा कराएंगे, अपना अपना अन्न सब खाएंगे। कार्यक्रम का तो कोई शुल्क होता नहीं। उसमें यही मन है किस प्रकार के विषय को लिया जाए जिसमें हम लोग जीवन के प्रति ऐसी दृष्टि को समझें, जैसे शिक्षा के साथ विद्या का होना क्यों आवश्यक है, जैसे सामान्य जीवन में विकास के लिए उपासना, साधना, आराधना क्या की, की क्या आवश्यकता है। जैसे हम लोग बहुत मैनेजमेंट के लिए बोलते हैं तो मैनेजमेंट की दृष्टि से उपासना, साधना और आराधना का क्या लेना देना है। उपासना किसकी? ईश्वर की। ईश्वर किस शब्द से बना है? ईशन धातु के शब्द से बना है, जिसका मतलब है अनुशासन, द कंट्रोलर। एक मैनेजर की दृष्टि से देखें तो उपासना का अर्थ है कि one who has appointed you, your own conduct, your own discipline, your own job profile, when you try and understand it every day more and more, आप उपासना कर रहे हो। मनुष्य चाहे किसी भी श्रेणी में हम दर्शन क्यों ना करें, अधिकांश लोग जो कार्य करते हैं they are not aware fully about the job profile they are required to perform. They do not know the code of conduct, they do not know the entire business. Insurance का काम करने वाला है, बहुत से इंश्योरेंस एजेंट मैं देखता हूं पॉलिसी बेचने आते हैं, लेकिन पॉलिसी बेचने आने के बाद किताब टटोलते हैं, स्कीम नहीं मिलती, किसी को फोन मिलाते हैं, फिर कहते हैं मैं किसी और को साथ लेकर के आऊंगा आपको स्कीम समझाने के लिए। मैंने बीसों बार देखा है, लड़के आके इंश्योरेंस की पॉलिसी बेचने आए, लेकिन बाद में किसी और को उठा के लाएंगे कि साहब आप समझाइए इसको। क्या मतलब? उपासक नहीं है ये, इसने उपासना की ही नहीं है। जिस काम के लिए इसको नियुक्त किया गया है, अपने कार्य क्षेत्र के संपूर्ण विस्तार का इसको ज्ञान नहीं है। रोज नैष्ठिक उपासक नहीं है ये, इसके भीतर कोई उपासना नहीं है, उपासक नहीं है। और फिर उसके बाद उपासना के बाद साधना, साधना अर्थात अपने भीतर की अक्षमताओं को बदलना। पहली तो बोध प्राप्त करना कि मेरी सारी पॉलिसीज क्या हैं, और फिर उतनी दक्षता को प्राप्त होना कि मैं सारी पॉलिसीज को उद्धृत कर सकूं, समझा सकूं।
वो है साधना। और सेवा, सेवा का अभिप्राय है कि जहाँ मैं काम कर रहा हूँ वहाँ प्रेम का, सौहार्द का, सहयोग का वातावरण का निर्माण करना, यह आराधना है। From the aspect and perspective of administration and management, आराधना का तात्पर्य एक ही है, जहाँ भी मैं काम कर रहा हूँ वहाँ सहकारिता का विकास करना। Try and exercise a role of a contributive element, जहाँ मैं लोगों को योगदान कर रहा हूँ, एक अच्छे वातावरण का निर्माण कर रहा हूँ, वो मेरी आराधना है। उपासना, साधना, आराधना धर्म की दृष्टि से निकालने वाले सूत्र हैं। इन्हें अब अध्यात्म जगत में आना चाहिए, मैनेजमेंट के क्षेत्र में आना चाहिए। जीवन जीने की कला के सूत्र हैं ये, जिसे हमें नित्य होकर के घड़ते घड़ते अपने आप को आगे लेके जाना है। इसे हमने छोड़ दिया, कहीं पीछे छोड़ दिया, प्रयोगशाला से निकाल करके और हमने एक प्रतिमा के सामने तक सीमित करके रख दिया, वो भी अन्यायपूर्ण तरीके से। बहुत आवश्यकता है कि इन रहस्यमय सूत्र का, ये बहुत रहस्यमय सूत्र है, क्योंकि उपासना ऐसा सूत्र है कि अगर मनुष्य ईमानदारी से उपासना करता चला जाए तो उसके तीनों शरीर जागृत होने शुरू हो जाते हैं। स्थूल, सूक्ष्म, कारण, उसके मस्तिष्क में अद्वितीय क्षमताओं का जागरण होता है। ऐसी क्षमताओं का जागरण कि एक व्यक्ति एक समय पर अनेक व्यक्तियों का ज्ञान प्राप्त कर सकता है, अनेक विषयों का ज्ञान प्राप्त कर सकता है। उसके भीतर उत्साह इतना कि हजार हजार विषमताएँ भी उसको नहीं हिला सकती। ये कहाँ से आता है? ये उपासना से आता है। और अगर उसने साथ-साथ अपने आप को घड़ना शुरू कर दिया तो फिर ईश्वर मार्ग बना के उसकी आराधना के लिए मार्ग प्रशस्त करता है। तेरी जरूरत है, तू आ, कोई बात नहीं, यू कम डाउन, कम। छोटी प्रक्रिया नहीं है, धीरे धीरे सिलेबस बढ़ रहे हैं, विज्ञान बड़ी गति से आगे जा रहा है, बच्चों पे स्ट्रेस लेवल आ रहा है, बच्चों में नाना प्रकार की अक्षमताएँ विकसित हो रही हैं। क्यों? क्योंकि शिक्षा का विस्तार होता चला जा रहा है, विद्या रुकी हुई है। विद्या जागृत होगी तो धारक क्षमता में विकास होगा। That being who has to be born with the knowledge must also grow, उसका विकास भी जरूरी है। इसलिए शिक्षा विद्यालय में हम शिक्षा दे के शिक्षालय बना दिया, अब हमें विद्या से पूरित करके विद्यालय को विद्यालय की गरिमा से पूरित करना होगा, विद्या की प्राण प्रतिष्ठा करनी होगी, ताकि बच्चा संपूर्ण मनुष्य के रूप में विकसित हो जाए, अपूर्ण नहीं, नॉट बॉर्न विद स्ट्रेस। तीस साल की आयु होते होते जब द्वंद आ गया है कि the actual age and the biological age are different, वो नहीं, the actual age and the biological age at least should be the same. ये विद्या सुनिश्चित कर सकती है, शिक्षा नहीं।
मनुष्य के भीतर का निर्माण विद्या का कार्य है। और इसी विषय पर हम आगे फिर चर्चा करेंगे। आज का विषय उपासना, साधना, आराधना। उपासना ईश्वर की, साधना अपनी, आराधना विराट स्वरूप की, सृष्टि की। उपासना के लिए मनोभूमि का निर्माण स्वाध्याय से होता है, साधना के लिए संयम से होता है, और आराधना सेवा बिना हो नहीं सकती। धन्यवाद।